पिछली वीडियो में हमने फ्लेक्स बॉक्स पढ़ा था। इस वीडियो में हम एक प्रोजेक्ट बनाकर फ्लेक्स बॉक्स की प्रैक्टिस करेंगे। हमारा पहला टास्क है एक ऐसी वेबसाइट बनाना और फिर हम उस वेबसाइट पे आगे काम करके उसको ऐसा बनाएंगे। हमने कुछ सिंपल सा कोड पहले से लिखा हुआ है। हमने तीन डिव बनाए हुए हैं, एक हेडर के लिए, एक मेन एरिया के लिए और एक फुटर के लिए। हेडर डिव में कुछ लिंक्स और एक बटन ऐड किया हुआ है। मेन डिव में CodeYogi का लोगो ऐड किया हुआ है और फुटर में भी कुछ लिंक्स ऐड किए हुए हैं। और फिर css की हेल्प से कुछ कुछ कलर्स, फॉन्ट ये सब लगाए हुए हैं। अभी हमारी वेबसाइट कुछ ऐसी दिख रही है और हमें उसे ऐसा बनाना है। चलो सबसे पहले हेडर के लेआउट को सही करते हैं। हमें हेडर के खाली स्पेस को लिंक्स और साइन अप बटन के बीच में लाना है। तो चलो हेडर पे जस्टिफाई कंटेंट स्पेस बिटवीन लगा देते हैं। पर ये क्या, इससे तो कुछ हुआ ही नहीं, ऐसा क्यों?
सर ऐसा इसलिए क्योंकि जस्टिफाई कंटेंट सिर्फ फ्लेक्स कंटेनर पे ही काम करता है, यानी कि हमें इस डिव को फ्लेक्स कंटेनर बनाना होगा और उसके लिए हमें लिखना होगा डिस्प्ले फ्लेक्स।
वेरी गुड। अब जस्टिफाई कंटेंट स्पेस बिटवीन काम तो कर रहा है, लेकिन इससे तो खाली स्पेस का कुछ हिस्सा लिंक्स के बीच में भी आ गया। हमें लिंक्स तो सारे एक साथ ही चाहिए, स्पेस तो लिंक्स के बाद और साइन अप बटन से पहले चाहिए। तो चलो सारे लिंक्स को एक डिव में डाल देते हैं। अब ये लिंक्स हेडर डिव के चिल्ड्रन नहीं, ग्रैंड चिल्ड्रन बन गए हैं, इसलिए अब हेडर का कंट्रोल इन पे नहीं चलेगा। हेडर के अब दो ही चिल्ड्रन हैं, ये डिव और ये बटन, इसलिए अब स्पेस बिटवीन इन पे ही काम करेगा और सारा स्पेस डिव और बटन के बीच में आ जाएगा। स्पेस तो ऐड हो गया, लेकिन ये लिंक्स ऊपर की तरफ आ रहे हैं, जबकि हम चाहते हैं कि वो सेंटर में आए। फ्लेक्स का डायरेक्शन ये है, यानी कि क्रॉस एक्सिस हुई ये, और क्रॉस एक्सिस पे चिल्ड्रन को मूव कराना हो तो यूज करना होता है अलाइन आइटम्स। तो यानी हमें लिखना होगा अलाइन आइटम्स सेंटर। देखो अब लिंक्स सेंटर में आ गए हैं। चलो हेडर का लेआउट तो सही हो गया। अब आते हैं मेन डिव पे।
पहली चीज़ तो हम ये चाहते हैं कि हेडर बिल्कुल टॉप पे आए और फुटर बिल्कुल बॉटम में, और बाकी बची सारी जगह मेन डिव ले ले। पिछली एक वीडियो में हमने ये काम CSS के कैल्क फंक्शन की हेल्प से किया था, लेकिन उसमें झंझट है। पहले तो हेडर और फुटर की हाइट पता करो, और जब भी उनकी हाइट चेंज करनी पड़े तो कैल्क फंक्शन में जाके भी वैल्यू चेंज करो। तो चलो सेम काम कैल्क फंक्शन की जगह फ्लेक्स बॉक्स की हेल्प से करते हैं। सबसे पहले हमने तीनों डिव को एक पेरेंट डिव में डाल दिया और उस पेरेंट डिव को एक आईडी दे दी। अब उस आईडी की हेल्प से पेरेंट डिव पे लगा दी मिन हाइट 100 VH। अब ये डिव कम से कम पूरी स्क्रीन की हाइट तो कवर करेगा ही, पर कंटेंट ज़्यादा होने पर स्क्रीन की हाइट से ज़्यादा हाइट भी ले सकता है। हम चाहते हैं कि अगर इस पेरेंट डिव में कुछ भी खाली जगह बचे तो वो मेन डिव कवर कर ले। तो उसके लिए हमने मेन डिव पे लगा दिया फ्लेक्स ग्रो वन। लेकिन ये क्या, इससे तो कुछ भी नहीं हुआ, क्यों भला?
सर, फ्लेक्स ग्रो तभी तो काम करेगा जब पेरेंट पे डिस्प्ले फ्लेक्स लगा हो।
सही बात है। तो चलो पेरेंट पे डिस्प्ले फ्लेक्स लगा देते हैं और साथ ही फ्लेक्स डायरेक्शन कॉलम भी। चलो ये भी हो गया। अगला टास्क है लोगो को मेन डिव के सेंटर में लाने का। ये फ्लेक्स बॉक्स की हेल्प से बहुत आसानी से हो जाएगा। मेन डिव पे डिस्प्ले फ्लेक्स लगाकर उसको फ्लेक्स कंटेनर बना दो और फिर जस्टिफाई कंटेंट भी सेंटर कर दो और अलाइन आइटम्स भी। यानी अब लोगो मेन एक्सिस के भी सेंटर में दिखेगा और क्रॉस एक्सिस के भी। पर मान लो हम लोगो के नीचे CodeYogi भी लिखना चाहते हैं, तो चलो इमेज टैग के नीचे एक एच वन टैग में CodeYogi भी लिख देते हैं। लेकिन ये क्या, CodeYogi लोगो के नीचे ना आकर साइड में आ रहा है, क्यों?
सर, इसलिए क्योंकि मेन डिव पे डिस्प्ले फ्लेक्स लगा हुआ है और flex direction by default row होता है।
यानी हमें फ्लेक्स डायरेक्शन सेट करना होगा कॉलम। चलो ये भी सही हो गया। अब चलते हैं फुटर की तरफ। हमें फुटर के लिंक्स को राइट में मूव करना है। ये काम पहले हमने फुटर वाले डिव पे टेक्स्ट अलाइन राइट लगाकर किया था। इसमें कुछ गलत नहीं है, लेकिन ये काम फ्लेक्स बॉक्स की हेल्प से भी हो सकता है। फुटर वाले डिव पे लगा दो डिस्प्ले फ्लेक्स और जस्टिफाई कंटेंट की वैल्यू सेट कर दो फ्लेक्स एंड। देखो वेबसाइट वैसी बन गई जैसा हम चाहते थे।
लेकिन अब हमें CodeYogi के लोगों की जगह कोर्सेज की लिस्ट दिखानी है। इस तरह के डब्बे को वेबसाइट्स की दुनिया में कहते हैं कार्ड। एक काम करते हैं, पहले एक अलग फाइल में सिर्फ इस कार्ड का कोड लिख लेते हैं, समझने में थोड़ा आसान पड़ेगा। बाद में उस कोड को अपनी वेबसाइट के कोड में कॉपी पेस्ट कर देंगे। इस कार्ड को बनाने के लिए सबसे पहले हम एक डिव लिखेंगे और फिर उस डिव में ऐड कर देंगे एक इमेज, एक एच टू टैग, एक पैराग्राफ और एक ए टैग।
सर, ये लोरम इप्सम क्या है?
लोरम इप्सम का मतलब होता है ये फाइनल टेक्स्ट नहीं है, यहाँ बस जगह भरने के लिए कुछ भी लिख दिया गया है। यहाँ असल में क्या लिखा जाएगा वो कंपनी की कंटेंट वाली टीम डिसाइड करेगी। जब वो डिसाइड कर लेंगे तो हम लोरम इप्सम हटाकर असली टेक्स्ट लिख देंगे। कार्ड का कंटेंट तो दिखने लग गया। चलो अब स्टाइलिंग पे काम करते हैं। हमें कार्ड के डिव पे ब्लैक बॉर्डर और ग्रे बैकग्राउंड लगाना है। उसके लिए हमें या तो डिव को आईडी देनी पड़ेगी या फिर क्लास। पर हमारी वेबसाइट पे एक नहीं कई कार्ड्स होंगे और सब पे हमें सेम css लगानी है। सबको सेम आईडी तो दे नहीं सकते क्योंकि आईडी यूनिक होनी चाहिए, इसलिए हम क्लास देंगे। तो हमने डिव पे लगा दी कार्ड क्लास। फिर css फाइल में जाके लिखी रीसेट css और फिर कार्ड क्लास को दे दिया background grey, border 4 pixel solid black और मार्जिन 15 पिक्सल। अब हमारा कार्ड कुछ ऐसा दिख रहा है। हम चाहते हैं कि कॉर्नर्स गोल हों, तो चलो कार्ड क्लास पे लगा देते हैं बॉर्डर रेडियस 8 पिक्सल। चलो अब इस ए टैग का बैकग्राउंड ग्रीन सेट कर देते हैं। ऐसा करने के कई तरीके हो सकते हैं। एक तरीका है कि हम बैकग्राउंड कलर लगाएं ए टैग पे। देखो ये काम तो कर गया, लेकिन इसमें एक पंगा है। ऐसा करने से तो सारे लिंक्स का बैकग्राउंड कलर ग्रीन हो जाएगा, जबकि हमें तो बस इस लिंक का बैकग्राउंड ग्रीन करना है।
सर, लेकिन और लिंक हैं कहाँ? एक ही लिंक तो है।
यहाँ तो एक ही है, लेकिन जब इस कोड को वेबसाइट के कोड में कॉपी पेस्ट करेंगे तो वहाँ तो और भी लिंक्स हैं ना, उन सब का बैकग्राउंड ग्रीन हो जाएगा। इसलिए हमें सेलेक्टर में ए टैग की जगह कुछ और लिखना होगा।
सर, ए टैग को एक क्लास दे देते हैं और वो क्लास सेलेक्टर में लिख देंगे।
वो भी कर सकते हो, लेकिन एक नई क्लास बनाने के बजाय एक काम और किया जा सकता है। सेलेक्टर में ये और ऐड कर देते हैं।
अब ये CSS रूल सेट सिर्फ उन ए टैग्स पे लगेगा जो कि कार्ड क्लास वाले डिव के अंदर हैं। बैकग्राउंड तो ग्रीन हो गया, पर टेक्स्ट बिल्कुल किनारे से चिपक कर आ रहा है। चलो थोड़ी पैडिंग ऐड कर देते हैं। पर ये क्या, लिंक तो पैराग्राफ के ऊपर आ गया और ब्लैक बॉर्डर से बाहर भी जा रहा है, क्यों भला?
सर इसलिए क्योंकि ए टैग एक इनलाइन एलिमेंट होता है और इनलाइन एलिमेंट पे टॉप और बॉटम पैडिंग सही से काम नहीं करते।
बिल्कुल सही। तो चलो ए टैग पे डिस्प्ले ब्लॉक लगा देते हैं। लेकिन डिस्प्ले ब्लॉक लगाते ही तो लिंक पूरी लाइन घेरने लगा, इसलिए हमें ए टैग को ब्लॉक नहीं, इनलाइन ब्लॉक बनाना होगा। चलो ये तो हो गया। अब लिंक को थोड़ा मार्जिन और दे देते हैं। अब हमें लिंक के कोनों को गोल करना है। हम बॉर्डर रेडियस की वैल्यू जितनी बढ़ाते जाएंगे, कॉर्नर्स उतने गोल होते जाएंगे। पूरी तरह से गोल करने के लिए बॉर्डर रेडियस की वैल्यू हाइट के हाफ से ज़्यादा होनी चाहिए। यानी अगर लिंक की टोटल हाइट 40 पिक्सल है तो बॉर्डर रेडियस की वैल्यू 20 पिक्सल या उससे ज़्यादा होनी चाहिए। देखो लिंक के कोने गोल तो हो गए, लेकिन एक प्रॉब्लम है। अगर कभी भी हम लिंक की हाइट बढ़ाएंगे तो याद रखना पड़ेगा कि बॉर्डर रेडियस की वैल्यू भी चेंज करनी है। इससे बचने के लिए हम बॉर्डर रेडियस को कोई बहुत बड़ी वैल्यू दे देते हैं। बॉर्डर तो पहले ही पूरी तरह से गोल था, और बड़ी वैल्यू देने से और ज़्यादा गोल तो होने से रहा। लेकिन ये फ़ायदा हो गया कि अब हर बार बटन की हाइट बढ़ाने पर बॉर्डर रेडियस की वैल्यू नहीं बढ़ानी पड़ेगी। चलो अब अगले स्टेप पे चलते हैं। हमें डिव के अंदर का सारा टेक्स्ट वाइट कलर में दिखाना है। ऐसा करने के दो तरीके हैं, या तो हम H2, P और लिंक तीनों को एक एक करके वाइट कलर दें, और या फिर वाइट कलर डिव पे लगा दें। क्योंकि हमने इस H2 पे कोई कलर नहीं लगाया है, इसलिए वो अपने पेरेंट का कलर उठा रहा है, या अंग्रेजी में कहें तो अपने पेरेंट का कलर इनहेरिट कर रहा है। पर ध्यान दें कि पेरेंट पे तो बॉर्डर भी लगा हुआ है, लेकिन H2 पे तो कोई बॉर्डर नहीं आ रहा, यानी कि ये अपने पेरेंट से कलर तो इनहेरिट कर रहा है पर बॉर्डर इनहेरिट नहीं कर रहा। ऐसा इसलिए क्योंकि हर प्रॉपर्टी इनहेरिट नहीं होती। अब तक हमने जितनी भी CSS प्रॉपर्टीज़ पढ़ी, उनमें से इनहेरिट होने वाली प्रॉपर्टीज़ हैं colour, font family, font size, font style, font weight और टेक्स्ट अलाइन।
यानी अगर हम किसी एलिमेंट पे ये CSS प्रॉपर्टीज़ ना लगाएं तो ऑटोमेटिकली पेरेंट वाली वैल्यू यूज़ होगी।
और अगर पेरेंट पे भी ना लगी हो तब?
तो ग्रैंड पेरेंट की वैल्यू पेरेंट इनहेरिट करेगा और फिर पेरेंट से वो ही वैल्यू चिल्ड्रन तक पहुंच जाएगी। जो प्रॉपर्टीज़ इनहेरिट नहीं होती, हम ज़बरदस्ती उन्हें भी इनहेरिट करा सकते हैं। अगर मैं h2 पे लगा दूं बॉर्डर कॉलन इनहेरिट, तो अब h2 अपने पेरेंट का बॉर्डर इनहेरिट करने लगेगा। देखो, जैसा बॉर्डर हमने डिव पे लगा रखा था, वैसा ही बॉर्डर अब h2 पे भी दिख रहा है। लेकिन ये तो बस समझाने के लिए था, हमें असल में h2 पे बॉर्डर लगाना नहीं है। चलो ये तो हो गया। अब अगली प्रॉब्लम है इमेज की विड्थ की। अभी इमेज अपने ओरिजिनल साइज में दिख रही है, लेकिन हमें ये खाली स्पेस नहीं चाहिए, इसलिए हम इमेज पे लगा देंगे विड्थ 100%। देखो, अब इमेज ने पेरेंट की पूरी जगह घेर ली। लेकिन यहाँ ध्यान दें कि हमने इमेज को बस विड्थ दी है, हाइट नहीं। और अक्सर करना भी ऐसा ही चाहिए, या तो इमेज को सिर्फ विड्थ दो और या फिर सिर्फ हाइट, लेकिन दोनों एक साथ देने से बचना चाहिए।
पर ऐसा क्यों सर?
ऐसा करने से इमेज की शेप खराब नहीं होती, क्योंकि हमने यहाँ सिर्फ विड्थ दी है तो इमेज की शेप सही रखने के लिए विड्थ के हिसाब से हाइट अपने आप एडजस्ट हो जाएगी। चलो अब अगले स्टेप पे चलते हैं। अभी हमारा कार्ड पूरी स्क्रीन घेर रहा है, पर हम चाहते हैं कि वो 300 पिक्सल से ज़्यादा विड्थ ना ले। हाँ, जगह कम पड़ने पर 300 पिक्सल से छोटा होना पड़े तो चलेगा। तो हमने कार्ड क्लास पे लगा दी मैक्स विड्थ 300 पिक्सल। अब हमें हेडिंग, पैराग्राफ और लिंक को सेंटर में लाना है। तो चलो कार्ड पे लगा देते हैं display flex, flex direction column और अलाइन आइटम्स सेंटर। चलो ये भी हो गया, पर पैराग्राफ किनारे से बिल्कुल चिपक कर आ रहा है। अभी तो हेडिंग में टेक्स्ट कम है, लेकिन अगर किसी कार्ड में हेडिंग का टेक्स्ट ज़्यादा होगा तो वो भी किनारे से चिपक कर आएगी। इसलिए चलो कार्ड के लेफ्ट और राइट में थोड़ी पैडिंग ऐड कर देते हैं। लेकिन ऐसा करने से तो इमेज के लेफ्ट और राइट में भी खाली जगह आ गई। यहाँ तो हमें खाली जगह नहीं चाहिए, इसलिए कार्ड से तो हमें पैडिंग हटानी पड़ेगी। अब या तो हम इस हेडिंग, पैराग्राफ और लिंक को लेफ्ट और राइट मार्जिन दे दें, और या फिर इन तीनों को एक डिव में डाल दें।
और उस डिव को पैडिंग दे दें। ऐसा करने से पैडिंग तो सही हो गई, लेकिन लिंक का ग्रीन बैकग्राउंड गायब हो गया। कोड देख के ये बताओ, ऐसा क्यों हुआ होगा?
सर, ये रूल सेट उसी ए टैग पे लगेगा जो कि कार्ड का चाइल्ड हो। लेकिन अब हमारा लिंक कार्ड का चाइल्ड नहीं, ग्रैंड चाइल्ड है।
वेरी गुड तो इसे ठीक कैसे करेंगे?
सर, ग्रेटर देन का साइन हटाकर बस स्पेस रहने देंगे।
बहुत अच्छे। लेकिन एक प्रॉब्लम तो अभी भी रह गई। अब हेडिंग और लिंक सेंटर में नहीं आ रहे। ऐसा क्यों?
सर, डिस्प्ले फ्लेक्स की हेल्प से चिल्ड्रन ही कंट्रोल हो सकते हैं, ग्रैंड चिल्ड्रन नहीं। इसलिए अब हमें ये फ्लेक्स प्रॉपर्टीज़ कार्ड से हटाकर कार्ड बॉडी पे लगानी पड़ेंगी।
वेरी गुड अब हमारा कार्ड बिल्कुल वैसा बन गया है जैसा हम चाहते थे। चलो अब इस कोड को वेबसाइट के कोड में कॉपी पेस्ट कर देते हैं। अभी हमारी वेबसाइट के मेन डिव में CodeYogi का लोगो लगा हुआ है। पहले तो वो हटाकर मेन डिव को खाली कर लेते हैं और फिर उसमें कार्ड का HTML कोड कॉपी पेस्ट कर देते हैं। चलो अब css का कोड भी कॉपी पेस्ट कर देते हैं। लेकिन अब यहाँ डबल रीसेट css हो गई है। एक तो फ़ाइल में पहले से ही थी और एक हमने कॉपी पेस्ट कर दी, इसलिए एक रीसेट css हटा देते हैं। देखो, अब हमारा कार्ड वेबसाइट पे दिखने लग गया है, लेकिन एक प्रॉब्लम है, ये लिंक का टेक्स्ट कहाँ गायब हो गया? चलो समझते हैं। पहले हमारा लिंक पेरेंट डिव का वाइट टेक्स्ट कलर इनहेरिट कर रहा था, लेकिन हमने वेबसाइट के कोड में ए टैग पे ग्रीन कलर लगा रखा है। अब जब लिंक के पास खुद का कलर है तो वो पेरेंट का कलर इनहेरिट नहीं करेगा, इसलिए अब लिंक के टेक्स्ट का कलर वाइट नहीं ग्रीन है, और ग्रीन बैकग्राउंड पे ग्रीन ही टेक्स्ट होगा तो दिखेगा कहाँ से?
तो क्या करें सर?
सिंपल है, कार्ड के अंदर वाले ए टैग्स पे लगा देते हैं कलर कोलन वाइट। एक कार्ड तो सही से दिखने लग गया, लेकिन हमें एक नहीं चार कार्ड्स दिखाने हैं। तो चलो कार्ड के कोड को तीन बार और कॉपी पेस्ट कर देते हैं और फिर कार्ड्स की इमेज के लिंक्स, हेडिंग और पैराग्राफ को चेंज कर देते हैं।
अभी चारों कार्ड्स एक के नीचे एक आ रहे हैं। हम चाहते हैं कि वो एक के आगे एक आएं। उसके लिए हमें मेन डिव पे लगाना होगा फ्लेक्स डायरेक्शन रो। पर क्योंकि फ्लेक्स डायरेक्शन की डिफ़ॉल्ट वैल्यू रो ही होती है, इसलिए इसे हटा भी सकते हैं। कार्ड्स एक के आगे एक दिखने तो लग गए, बस एक छोटी सी प्रॉब्लम और बची है। जगह कम पड़ने पर कार्ड्स दब रहे हैं। हम चाहते हैं कि कार्ड्स दबने के बजाय नेक्स्ट लाइन में चले जाएं। उसके लिए हमें मेन डिव पे लगाना होगा फ्लेक्स रैप रैप। देखो, अब कार्ड्स दब नहीं रहे बल्कि नेक्स्ट लाइन में जा रहे हैं। वेबसाइट वैसी बन गई जैसी हम चाहते थे। कंप्लीट फ्री कोर्स के लिए विज़िट करें www.codeyogi.io।